कटिहार में नगर्थानाचेतर के रिसी भवन कुरिंटाइन सेंटर से मज़़ूरों के भागने के मामले में पुलिस ने 10 मज़़ूरों को पकर कर फिट से कुरिंटाइन के लिए बेज दिया है जिलाब अधकाली ने पुरे मामली के जनकाई देते हुए कहा के 4 मई को रिसी भवन इस्तित कुरिंटाइन सेंटर से मज़़ूर 22 के वक्त भाग निगले थे लेकिन पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए आजम नगर्थानाचेतर के खुरियाल गाउं से पुना इन लोगों को पकर के डियो कोरिंटाइन के लिए भेज दिया है इस मामले में लापरवाई बतने वाले मजिस्टेट और एक प्लिस प्यादकारी पे करवाई की गई है करें हैा, बत्त्परता हम जोगों में ज्टतारी है लुपी जड़ता है अगल गजय दो लोगाई दियुक्त कर दो भीदान के दोटार्च कुछा जोगार से जोगार दोटार्च मुझ रूजए हुआ है तो बहुत सिंपल सी प्रक्रिया है जो अपलब सूचना होती उसके अधार पे फायर होती है और जाच के क्रम में जो तक्तिया थे उसको उसमे आड़ कर लिए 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 तो नॉर्मल एफायर की तरह ही इसका होगा कोई नामजद बदले नी जाते हैं उसी तरह से इका है वहां पर इसी होगा उसके बारे में कुछ लिखा है देखिए अटेंडेंट का तो अभी इतनी जल्दी तो उसके बारे में कहना उचित नहीं होगा लेकिन ऐसी सुचना जो प्रारंबिक जाज हो रही थी उसमें आई कि कि वो भी किसी के स्टेटमेंट में कि उसने भी प्रया किया नहीं चाह रहा था कि यहां पए स्ट रगे फड़ा रिलक्टंस था वहां के लोगों में यहां पे नहीं नोग रोक जा है उसी करह में उसने अगर कुछ रिस्टैंस किया होगा उसकी जाछ्स होगी और जाज कि करमने जैसा है उसे साफ से विधी सम्मत प्रक्रियाद में कहां से इनों सब मिला है यह लोग आजम नगर से मिलें आजम नगर में डिटेल एस पी साथ बताएंगे तो जब कुलिस ने अपनी कारवाई शुरू की तो आजम नगर में लोग ट्रेस हुए तो कि यह लोग अपने घर जाना चाह रहे थे यह क्वारंटीन में नहीं रहना चाहते थे और उनको घर वालों से मिलने की इक्षा थी इसलिए यह लोग किसी ना किसी तरह रिजिस्ट कर रहे थे और जैसे ही बारिश तेज हुई और आंदी आई तो यह पलायन करते हैं यह कहा यह लोग 36 गन से बता रहे हैं यह तो इन्हों ने तो डिनाय किया है कि हमने ताला तोड़ा है तो वो पुलीस अनुसंदान पूरा होगा तब पता चले हैं कटिहार थानाचित्र के रिसी सेंटर से कल पांच लोगों के भागनी की सुचना मिली थी और इनिसियली यह पता च इसके बाद हम लोगों ने टीम बना कर पुलिस की एक मालदा जिले में भेजी थी और कुछ लोगों को अनिसुरुत और जाच के लिए लगाया था जिसमें यह जानकारी मिली कि भागने वाले खरसोता गाउं आजम नगर के हैं इसके बाद हम लोगों ने वहाँ पर इस गड़ से यहां आये थे और रिशी सेंटर पर ठहरे हुए थे और बारिज का फायदा उठाकर आंधी का फायदा उठाकर बोलो भागने में सफाल हो जाए इस संबन में नगर्थाना में प्रात्मिकी भी दर्च की गई है पांच नामजद अव्युक्तों के बिलुक हम स प्रतम दरश्टिया जो वहां प्रतिनुक पुलिस पदा अधिकारी थे सवनी संजय यादव उनको निलभवित किया रहा